अज़ाने कम बिसमिल्लाहिर्ण रहीं जावा वीडियो टुटोरियल में डाल एजूकेशन के आपको श्शाम देख आज हम जिस मौदोर को बात करने जा रहे हैं वह हैं जावा मॉडिफाइड टाइप सबसे पहले बात यह के मॉडिफाइड होते हैं इसका मकसद यह है कि आपने जिसके मीनिंग चेंज करने हैं उसके साथ क्या उसके साथ आप कीवर्ज लगाते हैं जावा लेंगविज इस रवाइड वराइटी और मॉडिफाइड इंक्लीडिंग दापॉलिंग अब उसमें दो तरह एक है जावा एक्सेस मॉडिफाइड और एक है आपके पास नौन एक्सेस मॉडिफाइड तुजू अब मॉडिफाइड यूजू दा की वर्ड इन आपने इसको कीवर्ड से पहले लगाना है यानि आप क्लास बना रहे हैं फंक्शन बना रहे हैं आप कोई वर्यबल डिक्रेर कर रहे हैं इस विल भी इन दा स्टार्ट और दा प्रिजू जूजू जूज मॉडिफाइड के लिए एक अटैलिक वन्स हैं फॉल्विंग जैं के सामने प्राइवेट बुलीन एक वैरीबल के सामने स्टैटिक फाइनल डबल यह आपके वीक्ष के साथ को एक्षा इसको समयने के लिए हम एकसेस मॉडिफाइड की बात करते हैं कि सेस कंट्रोल मॉडिफाइड से कुन से होते हैं Java provides a number of access modifier to set access level of classes, variables, methods and constructors. The four access levels are visible to the package, the defaults, no modifiers are needed. अगर आप किसी के साथ नहीं लिखते, यानि अगर आप लेकिने variable बनाया या एक class आपने बनाया और उसके साथ आपने कोई modifier नहीं दिया, तो उसके साथ automatically default modifier आता है, और उसकी value क्या आती ही कि वो default है, कि वो no modifiers are needed, कि वो visible to the package होता है, package means है पूरा program के अंदर आएगा, visible to the class only, private, visible to the world, public, and visible to the package and all subclasses, protected. अगर आपने सब को दिखाना है, तो public कर दें, अगर आपने सिर्फ class तक में दूद रहना है, तो private कर दें, और अगर आप कहते ही जी package के अंदर रहे लेकिन package से बाहर ना जा सके, और आल subclasses तो आप protection रहें, अब आते हैं no access modifiers, Java provides a number of non-access modifiers to achieve many other functionality, the static modifier for creating class methods and variables, the final modifier for finalizing the implementations of classes, methods and variables, the abstract modifier for creating abstract classes and methods, इंशाला हम अभी बहुत जल्दी OOP के अंदर आएंगे तो हम उसको classes को समझेंगे, तब हम वहीं पर हम यह चीज़ें को भी समझेंगे कि इससे मराद क्या है, abstract classes क्या होती है और डूसी classes क्या होती है, the synchronized and volatile modifier which are used for threats, यह threats भी जो है, यह भी आपके OOP के ही concepts में, इसी चीज़ को हम थोड़ा सा अगे बढ़ाते हैं और next topic जो हमारा topic है वो इसके अंदर आते है, let's suppose वो है Java loop control, इसको में इसको में रख देते हैं, इसको माडिफायर रख देते हैं, इसको एक्सेस modifier,